आज मैं आपको इस वीडियो में haryana board ने नौवीं कक्षा के छात्रों के लिए इस साल सेशन 2024 और 25 में naitik shiksha की जो नई किताब लगवाई है, इस नई किताब से नौवें पाठ के question answer करवाऊंगा, जो कि इस किताब का अंतिम पाठ भी है। इससे पहले आठ पाठों के question answer मैं अपने चैनल पर अपलोड कर चुका हूं। अगर वो वीडियोज़ आपने नहीं देखी है और देखना चाहते हैं तो सभी वीडियोज़ आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। और आपको naitik shiksha के पहले तीन पाठों की ज़रूर तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि जो इस महीने आपके सेट के एग्ज़ाम होंगे तो हिंदी विषय का जो आपका क्वेश्चन पेपर आएगा सेट वन का, उसके अंदर पहले तीन पाठों से यानी कि naitik shiksha की नई किताब से पहले तीन पाठों से question answer पूछे जाएंगे और एक एक नंबर वाले क्वेश्चन भी आएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, क्योंकि मैं आपको अपने चैनल पर haryana board से संबंधित जितनी भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है वो भी उपलब्ध करवाता हूं। इसके अलावा आपके सभी सब्जेक्ट की एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन भी कराऊंगा, जिसके लिए मैं अपने चैनल पर सैम्पल पेपर भी अपलोड करूंगा इस साल के लिए और उसके सॉल्यूशन भी, और haryana board द्वारा लिए गए पिछले सालों के क्वेश्चन पेपर भी सॉल्यूशन के साथ अपलोड करूंगा। अब नौवें पाठ के question answer देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, युद्ध में पराजय का संजय के मन पर क्या प्रभाव पड़ा, यानी कि युद्ध में पराजय होने पर संजय के मन पर इसका क्या प्रभाव पड़ा। आंसर देखें, युद्ध में मिली पराजय से संजय का साहस टूट चुका था, वह निराश हो चुका था, वह हर समय घर में पड़ा रहता। अब उसने कोई भी काम करना बंद कर दिया था, यानी कि हिम्मत हार चुका था, युद्ध में पराजय होने पर निराश हो चुका था, घर में पड़ा रहता था और सभी काम उसने करने बंद कर दिए थे। वह स्वयं को जीवित रखने की ही चिंता करता था और उसके बाद अब वो केवल अपने ही, अपने आप को जीवित रखने की ही सिर्फ चिंता करता था। उसके मन में अपना खोया हुआ मान सम्मान तथा राज्य पुनः प्राप्त करने की कोई लालसा नहीं थी, यानी कि उसके मन के अंदर अपने राज्य को दोबारा प्राप्त करने की, अपने खोए हुए मान सम्मान को दोबारा प्राप्त करने की कोई भी लालसा नहीं थी। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन देखें। दूसरा क्वेश्चन है, मनुष्य के जीवन की सार्थकता किसमें है, यानी कि मनुष्य का जीवन जो है सफल कब माना जाता है। आंसर देखें, अपने कर्तव्य का पालन करने में ही मनुष्य के जीवन की सार्थकता है, यानी कि मनुष्य अपने कर्तव्य का अगर पालन करे तो ही उस व्यक्ति का जो जीवन है वो सार्थक समझा जाता है, यानी कि सफल समझा जाता है। जो मनुष्य अपने कर्तव्य का पालन नहीं करता है और संसार में अपमान सहते हुए अपना जीवन व्यतीत करता है, ऐसा व्यक्ति अपने जीवन को व्यर्थ गवा देता है। समाज के अच्छे लोग, मित्र आदि जिस गुणी मनुष्य को पके फलों से लदे वृक्ष के समान अपनाकर अपनी जीविका के लिए आश्रय लेते हैं, उसी गुणी मनुष्य का जीवन सार्थक है। यहाँ पर यह बताया गया है, ऐसा व्यक्ति जो गुणी है, एक ऐसे वृक्ष के समान है जिसके ऊपर फल है, यानी कि ऐसा वृक्ष जो फलों से लदा हुआ है, जिससे दूसरे लोग जुड़कर अपनी आजीविका चलाते हैं, यानी कि अब अपना पालन पोषण कर रहे हैं, तो ऐसे व्यक्ति को ही सार्थक समझा जाता है जो एक पके हुए और लदा हो, जो पके हुए फलों से लदा हुआ वृक्ष के समान है, जहाँ से दूसरे लोग अपना जो है आजीविका यानी कि जीवन यापन के लिए आश्रय लेते हैं, जिसका सहारा लेते हैं, तो ऐसे ही व्यक्ति का जो जीवन है उसको सफल माना गया है। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन देखें, यज्ञ, दान और भोग करने के लिए क्या आवश्यक है? आंसर देखें, यज्ञ करने के लिए, दान करने के लिए और भोग के लिए मनुष्य को धर्म और अर्थ, अर्थ का मतलब है यहाँ पर धन से है यानी कि पैसे से है, की आवश्यकता होती है। यानी कि ये बताया गया है इन तीनों चीज़ों को करने के लिए मनुष्य के पास धर्म और अर्थ ये दोनों चीज़ें होनी चाहिए। इन दोनों को पाने के सबसे पहले यानी कि इन दोनों को पाने से पहले मनुष्य को कर्तव्य परायणता और साहस की आवश्यकता होती है। कर्तव्य परायणता का मतलब होता है कर्तव्य की पूर्ति करना, अपने कर्तव्य को पूरा करना, और साहस, इन दोनों की आवश्यकता होती है। अतः जिस व्यक्ति के पास धर्म और अर्थ कमाने और उनकी रक्षा करने की न क्षमता होती है, न साहस होता है और न ही कर्तव्य परायणता होती है, ऐसा व्यक्ति ना यज्ञ कर सकता है, ना दान कर सकता है और न ही ऐश्वर्य को भोग सकता है। चौथा क्वेश्चन देखें, उसके बाद चौथा क्वेश्चन है, किस प्रकार के व्यक्तियों का जीवन व्यर्थ है, यानी कि किस कैसे व्यक्ति का जो जीवन है वो व्यर्थ माना गया है। आंसर देखें, ऐसे व्यक्ति का जीवन व्यर्थ है जिसके महत्व की चर्चा समाज में नहीं होती, यानी कि जिस व्यक्ति का समाज के अंदर चर्चा नहीं होती, यानी कि समाज के लोग जिस व्यक्ति की चर्चा नहीं करते हैं, ऐसे व्यक्ति को जो है, ऐसे व्यक्ति का जो जीवन है वो व्यर्थ माना गया है। उसके बाद है श्रेष्ठ मनुष्य जिसे आदर सत्कार के योग्य नहीं मानते, यानी कि जो अच्छे लोग हैं जिस व्यक्ति को आदर सम्मान के योग्य नहीं मानते हैं, ऐसे व्यक्ति का जीवन भी व्यर्थ है। और जिसे दान, सत्य, तप, विद्या आदि के क्षेत्र में कोई यश प्राप्त नहीं हुआ, यानी कि एक व्यक्ति अगर इन क्षेत्रों के अंदर अगर वो यश प्राप्त नहीं करता है तो उस व्यक्ति का जीवन भी जो है असफल माना गया है, व्यर्थ माना गया है। जो आलसी है और अपने आलस्य के कारण समाज में कभी महत्व नहीं पाता, ऐसे व्यक्ति का जो जीवन है वो व्यर्थ माना गया है। उसके बाद पांचवा क्वेश्चन देखें, व्यक्ति के लिए सबसे बड़ा अपयश क्या है? और अपयश का मतलब होता है यश की हानि, यानी कि मान सम्मान की हानि। आंसर देखें, व्यक्ति के लिए सबसे बड़ा अपयश है, यानी कि सबसे बड़ा दुर्भाग्य की बात है कि अपने कर्तव्य का पालन न करना।
जिससे यानी कि एक व्यक्ति का जो यश है, जो कीर्ति है, उसकी हानि होती है। जो व्यक्ति अपने परिवार के गौरव के विपरीत कार्य करता है, यानी कि जो व्यक्ति अपने परिवार के गौरव को कम करने का कार्य करता है, विपरीत करने का काम का मतलब है कि जो अपने परिवार के गौरव को यानी कि मान सम्मान को कम करने का कार्य करता है, उसे सदैव अपयश प्राप्त होता है, यानी कि उसका जो यश है, जो मान सम्मान है, वो हमेशा कम होता है। उदाहरण के लिए यदि कोई व्यक्ति क्षत्रिय कुल में उत्पन्न होता है, उदाहरण दिया गया है, तो यहाँ पर ये बताया गया है कि अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो क्षत्रिय कुल में पैदा हुआ, यानी कि क्षत्रिय है, और संजय की तरह शत्रु से डरकर घर में निठल्ला बैठ जाता है, यानी कि जो क्षत्रिय होता है वो हमेशा युद्ध के लिए या लड़ने के लिए तैयार रहता है, लेकिन जो संजय था वो डरकर, अपने शत्रु से डरकर घर में निठल्ला बैठ गया था। वह अपने कुल को कलंकित करता है और अपयश का भागी बनता है। तो ऐसा जो व्यक्ति है वो अपने कुल का कलंक बनता है और उसके जो है यश यानी कि मान सम्मान की भी उसको हानि होती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्या संजय की माता विदुला राज्य धन तथा दूसरे सुख भोग प्राप्त कर, करने मात्र के लिए उसे युद्ध के लिए प्रोत्साहित कर रही थी? तो यहाँ पर ये क्वेश्चन क्वेश्चन के अंदर ये चीज़ पूछी गई है कि जो संजय की माँ थी वो राज्य के लिए, धन के लिए और दूसरे सुख सुविधाओं के लिए संजय को युद्ध करने के लिए तैयार कर रही थी या नहीं? आंसर देखें, नहीं। संजय की माता विदुला के मन में राज्य, धन तथा दूसरे सुख भोगों के प्रति लालच नहीं था, यानी कि जो विदुला थी संजय की माता, उसके मन में राज्य के लिए, धन के लिए और जो दूसरे जो सुख थे उनके प्रति लालच नहीं था। वह केवल इन्हें प्राप्त करने के लिए अपने पुत्र संजय को युद्ध में प्रोत्साहित नहीं कर रही थी, यानी कि केवल इन चीज़ों को पाने के लिए वो अपने पुत्र को युद्ध के लिए प्रोत्साहित यानी कि उत्साहित करना, युद्ध के लिए तैयार करना, तो इस वजह से वो अपने पुत्र को जो है युद्ध के लिए तैयार नहीं कर रही थी। वह अपने पुत्र संजय को निम्न कारणों से युद्ध के लिए प्रोत्साहित कर रही थी, यानी कि नीचे दिए जो कारण थे इन कारणों की वजह से वो अपने पुत्र को युद्ध के लिए तैयार कर रही थी, यानी कि प्रोत्साहित कर रही थी। एक सतरानी माता का यह कर्तव्य होता है कि वह अपने वीर पुत्र के मन में निराशा, डर आदि के भाव न रहने दे, यानी कि उसकी माता जो है सतरानी थी और सतरानी माता का ये कर्तव्य होता है कि वो अपने वीर पुत्र के मन में निराशा, डर आदि के जो भाव हैं वो रहने ना दे। विदुला भी एक सतरानी माता थी और विदुला जो थी वो भी एक सतरानी थी। यानी वह अपने पुत्र को कायरता के कलंक से बचाना चाहती थी, यानी कि वो चाहती थी कि उसके पुत्र को कोई कायर ना कहे, यानी कि कायर का कलंक उसे ना लगे। वह चाहती थी कि उसका पुत्र वीरतापूर्वक लड़कर शत्रु को हराए, यानी कि वो चाहती थी कि उसका पुत्र जो है युद्ध में वीरता के साथ लड़े और अपने शत्रु को हराए और अपने कुल का कलंक ना बने, या फिर वह शत्रु के साथ युद्ध में लड़ते हुए वीरगति प्राप्त करे। यानी कि अब वो चाहती थी कि वो कुल का कलंक ना बने, चाहे उसके लिए चाहे वो लड़ते हुए अब वीरगति को ही क्यों ना प्राप्त हो जाए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है, विदुला के उद्गारों से उसके चरित्र की किन विशेषताओं का पता चलता है? यानी कि युद्ध के लिए जो विदुला अपने बेटों को तैयार कर रही थी, उन बातों से विदुला के किस चरित्र के बारे में पता चलता है? आंसर देखें, विदुला के उद्गारों यानी कि कथनों से, यानी कि जो बातें उसने कही थी उन बातों से उसके चरित्र चरित्र की निम्नलिखित विशेषताओं का पता चलता है। पहला है, वह सच्ची सतरानी थी, एक श्रेष्ठ क्षत्रिय कुल में उसका जन्म हुआ था, एक श्रेष्ठ क्षत्रिय कुल की वो की पुत्रवधू तथा श्रेष्ठ क्षत्रिय की पत्नी है। यानी कि इन चीज़ों का पता लगता है कि वो एक श्रेष्ठ क्षत्रिय कुल की थी, श्रेष्ठ क्षत्रिय थी और श्रेष्ठ जो है कुल की पुत्रवधू थी। उसके बाद है, उसमें कर्तव्य परायणता की भावना कूट कूट कर भरी हुई थी, यानी कि कर्तव्य के कर्तव्यों को पूरा करने की जो भावना है उसके अंदर कूट कूट कर भरी हुई थी। वह अत्यंत बुद्धिमती थी, यानी कि बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमानी थी और अपने पुत्र को निराशा, भय और आदि से बाहर निकालने में सफल होती हैं। एक सच्ची सतरानी माता के कर्तव्य के प्रति वह सजग थी, यानी कि एक सतरानी माता के जो कर्तव्य होते हैं उन कर्तव्यों के प्रति वो सजग थी, यानी कि उसको पता था कि उसके कर्तव्य क्या हैं। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर एट, कर्तव्य विमुख व्यक्ति को समाज किस दृष्टि से देखता है? यानी कि ऐसा व्यक्ति जो अपने कर्तव्य को पूरा नहीं करता है, कर्तव्य से विमुख है, ऐसे व्यक्ति को समाज किस दृष्टि से देखता है? आंसर देखें, समाज कर्तव्य मुक्त मुख व्यक्ति को हमेशा अपमान की दृष्टि से देखता है, यानी कि हाँ, समाज जो है उसका हमेशा अपमान करता है। जो व्यक्ति अपने कर्तव्य से विमुख हो जाता है, यानी कि कर्तव्य को पूरा नहीं करता है, उसे भोजन, वस्त्र आदि के लिए दूसरों के मुंह ताकने पड़ते हैं। ऐसा व्यक्ति अपने मरीज परिजनों को भी सूल की भांति यानी कि कांटे की भांति चुभता है। ऐसे लोग मरने पर भी अधम गति प्राप्त करते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, कर्म पथ का त्याग करने पर मनुष्य की स्थिति कैसी हो जाती है? आंसर देखें, यानी कि कर्म पथ का त्याग करने का मतलब होता है अपने कार्य को न करना। कर्म का मतलब होता है कार्य। जो मनुष्य अपने कर्म पथ का त्याग कर देता है, यानी कि अपने कर्म करना यानी कि कार्य करना बंद कर देता है, वह हर जगह अपमानित होता है। अन्य लोग उसकी निंदा करते हैं और उसका उपहास करते हैं, यानी कि उसका मजाक उड़ाते हैं। ऐसा मनुष्य मरने के बाद भी अधम गति प्राप्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, स्नेह और मोह में क्या अंतर है? स्नेह और स्नेह को श्रेय यानी कि स्नेह को अच्छा और मोह को है दृष्टि यानी कि बुरी दृष्टि से क्यों देखा जाता है? आंसर देखें अब इसका। स्नेह और मोह में पर्याप्त अंतर है, यानी कि स्नेह और मोह के अंदर दोनों में ही जो है अंतर है। स्नेह शाश्वत है, स्नेह मतलब शाश्वत का मतलब होता है ऐसी वस्तु जो कभी भी समाप्त नहीं हो होती, तो स्नेह जो है स्नेह को शाश्वत बताया गया है, यानी कि स्नेह वो है जो कभी समाप्त नहीं होता। एवं स्वाभाविक स्वाभाविक प्रेम का रूप है, यानी कि ये ऐसा प्रेम है जो मन में अपने आप अपने आप ही उत्पन्न होता है, स्वाभाविक प्रेम है स्नेह। और उसके बाद है जबकि मोह स्वार्थ पर आधारित प्रेम है, यानी कि जो यहाँ पर मोह है इसको बताया गया है कि ये स्वार्थ पर आधारित प्रेम है। स्नेह प्रेम का उदात्त स्वरूप है, यानी कि विशाल स्वरूप है, उदात्त मतलब विशाल बड़ा स्वरूप है, जबकि मोह प्रेम का शुद्ध रूप है। यहाँ पर शूद्र आएगा यानी कि छोटा रूप है। मोह प्रेम का शूद्र रूप है यानी कि छोटा रूप है। जिसे व्यक्ति जिसे स्नेह करता है यानी कि व्यक्ति जिसे प्यार करता है उसके लिए वह बड़े से बड़ा त्याग कर सकता है ताकि वह जीवन में नीति पूर्वक यानी कि अच्छी तरह से उन्नति कर सके, सम्मान अर्जित कर सके। उदाहरण के लिए विदुला अपने पुत्र को युद्ध करने के लिए भेजना चाहती है ताकि वह अपना खोया हुआ सम्मान आदि प्राप्त कर सके। मोह में पड़ा व्यक्ति इतना बड़ा त्याग नहीं कर सकता, यानी कि जो व्यक्ति मोह में होता है यानी कि किसी चीज़ का उसको मोह होता है, लालच होता है, तो ऐसा व्यक्ति जो है इतना बड़ा त्याग नहीं कर सकता है। स्नेह करने वाला व्यक्ति न स्वयं कर्तव्य विमुख होता है, यानी कि जो व्यक्ति स्नेह करता है वह स्वयं भी यानी कि खुद भी जो है कर्तव्य विमुख नहीं होता, यानी कि कर्तव्य को नहीं छोड़ता और न ही उस व्यक्ति को कर्तव्य विमुख होने देता है और न ही दूसरे व्यक्ति को भी कर्तव्य विमुख होने देता है। जिससे वह स्नेह करता है यानी कि जिस व्यक्ति से वो स्नेह करता है उसको भी कर्तव्य विमुख नहीं होने देता। मोह में फंसा व्यक्ति यह क्षमता खो देता है, यानी कि जिस जो जिस व्यक्ति को मोह है लालच है, वो उसके अंदर ये क्षमता नहीं होती और इसी कारण स्नेह को श्रेय, यानी इसी वजह से ही जो स्नेह है उसको श्रेय यानी कि अच्छी दृष्टि से और मोह को हे दृष्टि से यानी कि हीन दृष्टि से देखा जाता है। उदाहरण के लिए धृतराष्ट्र धृतराष्ट्र के पुत्र मोह के कारण ही कौरवों का नाश हुआ था, यानी कि जो धृतराष्ट्र हैं उसके पुत्र मोह के कारण ही कौरवों का विनाश हुआ था। उसके बाद एमसीक्यू वाले क्वेश्चन है, एक एक नंबर वाले क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है इसमें निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता विदुला से संबंधित है? तो आंसर इसका ऑल ऑफ द अबव था, इसलिए यहाँ पर सारे ऑप्शन मैंने लिख दिए हैं। वह बुद्धिमती थी, वह तपस्विनी सतरानी थी, यह श्रेष्ठ पुरुष की पत्नी थी। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, मनुष्य को किसके लिए प्रयत्न करना चाहिए? धर्म और अर्थ। अर्थ का मतलब है यहाँ पर धन से है, यानी कि पैसों से है। हतो वा प्राप्स्यति स्वर्ग जित्वा वा भोक्ष्यसे महिम, किसका कथन है? श्री कृष्ण का। किस पुत्र से स्नेह करने वाली माता का स्नेह सच्चा नहीं, सच्चा नहीं बताया गया है? आलसी पुत्र से। उसके बाद, उसके बाद नेक्स्ट है, विदुला के पुत्र कितने पुत्र थे? तो विदुला का एक ही पुत्र था। कैसे लोग थोड़े में ही संतुष्ट हो जाते हैं, यानी कि कैसे लोग जो हैं थोड़े से में ही संतुष्ट हो जाते हैं, तो कायर लोग। तो ये थे आपकी नई naitik shiksha की किताब से नौवीं कक्षा के छात्रों के नौवें पाठ के question answer. वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर लेता है कि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।